नमस्कार आपका स्वागत है जमू लिंक्स नीउस में और मैं हूँ विशाल शर्मा आपको बता दू कि टोल टेक्स अब बढ़ गए है यानि कि कल से आपको बढ़ा हुआ टोल टेक्स तमाम टोल प्लागस पर देना होगा और नए रेट लिस्ट भी जारी हो चुकी है इससे पहले हमने आपको ये खबर बताई थी कि टोल टेक्स में इजाफा हर वर्ष होता है और इस बार भी इजाफा जो है वह दस प्रतिशत तक किया गया है और अब कल से यानि कि आज रात 12 बज़े से ही बड़ी हुई टोल धरे जो है वो लागू हो जाएंगी और आपको लखन wielSeil ये सभी fast track अधारित हैं अगर आप manual जाते है तो इसके लिए आपको अत्रिक्त जुरुमाना जो है कि सबसे महंगा टोल प्लाजा है तो इस पर यदि आप कल या जाद 12 बज़े के बाद अपनी गाड़ी लेकर जाते हैं जो कि कार जीप या लाइट मोटर वीकल है तो आपको सिंगल जर्नी के लिए यानि कि एक तरफा आपको एक सो पैंसेट रुपए अपने फास्ट एक से देने होंगे और अगर आप 24 गंटे में 24 गंटे की आगर आप पेमेंट करते हैं यानि के डबल जर्नी के अगर आप पेमेंट करते हैं रिटर्न जर्नी की भी करते हैं तो अब आपको 245 रुपए देने होंगे यानि कि आपकी नीजी कार जो कि लाइट मोटर वीकल में आती है वो अगर आप बंटोल प्लाजा से पार करते हैं और दो तरफा आप तोल देते हैं तो 245 रुपए आपके लगेंगे और सिंगल जर्नी के एक सो पैंसट रुपए लगेंगे उसके इलावा मिनी बस एल सी वी एल सी वी के जो ह और डबल जर्नी 400 रुपए है और उसके लावा बस ट्रक डबल एक्सल के लिए 835 रुपए जो है वो लगेंगे बंटोल प्लाजा पर डबल जर्नी के लिए और सिंगल के लिए पांचो 55 रुपए इसके इलावा जो मंतली पास वहां पर मिलता है जो कि 20 किलो मीटर के इदारे में नौन कोमर्शियल विकल्स वाले हैं जो कि मंतली पास लेकर चलते हैं उनके लिए अब 330 रुपए इस वर्ष की जो है वह फीस रहेगी तो ये मंतली पास होगा 20 km के दारे में रहने वालों के लिए लेकिन फीज जो है वो आप 330 रुपे होगी तो ये बन टोल प्लाजा के बारे में मैंने आपको बताया उसके इलावा अगर जम्मू की बात करें तो यहाँ पर आगे हम आपको बताएंगे लखलपूर जो टोल प्लाजा है उसमें अब अपनी निजी गाड़ी के अज़र टोल जो है वो फे करना होगा डबल जर्नी के लिए और इसी प्रकार से अगर आप सिंगल जर्नी का वहाँ पर टोल देते हैं तो इसके कीमत वहाँ पर 100 रुपे जो है वो आपको देनी होगी लखनपूर टोल प्लाजा पर और मिनिबस के लिए यह 200 रुपे रहेगा और बाकी 150 रुपे जो है वो इसमें चार्च किये जाएंगे तो जो इजाफा है तोल में वो अब हो चुका है और आपको मैं यह बता दू कि इसी प्रकार से बाकी के जो टोल्स है वहाँ पर भी दाम जो है वो बढ़ाए गये हैं हम सांबा की ब क chap up 125 रुपे देने होंगे और यदि अपल जर्णी जाते हैं तो आपको पंचासी य् два आपको देने होंगे सिंगल जर्णी अपनी लाइट मोटर वीकल पर मिनीबस प्तिन गया हैं उनक्य लिए डबल जर्नी 200 रुपए और सिंगल जर्नी 1303 यहां पर भी बढ़ा दिया गया है और जो मंतली पास है उसकी कीमत यहां पर भी आ तीन सो तीस रुपए ही रखी गई है तो यह आपका सांबा का जो है वह मैं आपको बता दिया है तो यानि के टोल्स जो है वह बढ़ गए है लेकिन अगर बन टोल प्लाजा की बात करें तो 24 पेंतालीस रुपए अब आपको वहां पर देने होंगे उसके लावा जो कश्मीर के टोल प्लाजा है वहां पर भी बढ़ी है चनैनी नाश्री की बात करें तो वहां पर टोल अब डबल जरनी का 120 रुपए होगा जबकि सिंगल जरनी का अगर आप अपनी गाड़ी में टोल लेते हैं तो आपको 80 रुपए का पड़ेगा और मिनी बसिस के लिए LCV के लिए ये 190 रुपए है जबकि सिंगल जरनी जो है वह 125 रुपए है तो इजाफा टोल में आज रात 12 बज़े से ही हो जाएगा यानि कि अगर आप आप आज 12 बज़े के बाद अपनी गाड़ी लेक अगर ड्राइब करते हैं और इन टोल प्लाजा से आप अगर गुजरेंगे तो आपको अतरिक्ता भुक्तान जो है वो तोल के रूप में जो है वो अब देना होगा और आपको पता दो कि टोल रिविजन प्रतेक वर्श होता है ऐसा नहीं है कि ये इसी वर्श बढ़ा है प उस पर इसका सीधा असर पड़ता है आपकी जो कमर्शियल वहिकल है बसिस है मिनी बसिस है उनका जो किराया है उसमें इजाफा होता है इसमें कोई संदेर नहीं है कि महंगाई में जरूर अडिशन जो है वो इन टोल रेट्स की वज़ए से होता है लेकिन एक एन्वल एक्स पड़ेगी यह सबसे महंगा टोल जो है यह रहता है यहां का और हर कोई जो है वो इसी टोल को लेकर चर्चा करता है चिन्हानिन आश्री में 120 रुपए आपके सिंगल गाडी का है और 80 रुपए वन साइड का है उसके इलावा अगर मैं आपको बात करूं लखनपूर की तो लाइट मोटर विकल के लिए नमस्कार